हेलो डियर स्टूडेंट, तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं एम एस वर्ड के बारे में। एम एस वर्ड में होम टैब के बारे में सभी ऑप्शन समझने वाले हैं। तो एम एस वर्ड को ओपन कर लेते हैं, विंडो आर प्रेस किए, विन वर्ड लिखे, फिर ये हमारा एम एस वर्ड ओपन हो गया है। इस वीडियो को ध्यान से देखते जाना है आपको, जहाँ पे नहीं समझ आता है कमेंट करना है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा सबसे पहले एम एस वर्ड स्टार्ट हो गया है। कुछ इस तरीके से आपका भी एम एस वर्ड ओपन हो सकता है। आपका हो सकता है टू थाउजेंड ट्वेंटी का वर्जन हो या उन्नीस का हो, जो हमारा टू थाउजेंड टेन का है। दोनों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, कुछ ऑप्शन डिफरेंस मिलेगा, बाकी सेम रहेगा, आपका काम भी सेम होगा। तो चलिए हम लोग समझ लेते हैं। तो सबसे पहले होम टैब के बारे में समझेंगे। होम टैब में क्या क्या ऑप्शन होता है और कौन से ऑप्शन को क्या बोला जाता है। तो होम टैब के ऑप्शन को कवर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला प्रैक्टिस करने के लिए हम लोग रैंडम पैराग्राफ ले लेते हैं। तो इज इक्वल टू लिखेंगे आर ए एन डी, बिना स्पेस दिए आपको लिखना है और इंटर बटन प्रेस करना है। जैसे इंटर बटन प्रेस करते हैं हमारे सामने रैंडम पैराग्राफ आ जाए प्रैक्टिस करने के लिए। तो इसको थोड़ा सा अंडू कर लेते हैं। आप लोगों को कई लोग क्या करते हैं इस तरीके से इस रैंडम पैराग्राफ को कैसे लिखते हैं, इज इक्वल टू लेते हैं और स्पेस देते हैं और आर एन डी लिखते हैं और ओपन ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट, इस तरीके से इंटर करेंगे तो रैंडम पैराग्राफ नहीं आने वाला है। क्यों नहीं आने वाला है? क्योंकि हमने गलत ही लिखा है। तो आपको जब भी रैंडम पैराग्राफ आप लेते हो तो आपको बिना स्पेस दिए लिखने, मतलब एक भी स्पेस नहीं देना आपको। Is equal to R A N D और शिफ्ट के साथ नाइन बटन और शिफ्ट के साथ जीरो बटन। जैसे ही प्रेस करते हो और इंटर प्रेस करते हो तो आपका रैंडम पैराग्राफ आ जाता है। Is equal to R A N D open bracket close bracket, then उसके बाद आपको इंटर बटन प्रेस करना है। जैसे इंटर बटन प्रेस करते हैं तो कुछ रैंडम पैराग्राफ आ जाता है। और रैंडम पैराग्राफ का यूज़ क्यों करते हैं? क्योंकि सबका प्रैक्टिस करने के लिए। आप लोग सोच रहे होंगे रैंडम पैराग्राफ हम यहाँ पे क्यों लाए हैं। और यहाँ से छोटा कर लेते हैं पेज को, छोटा बड़ा भी आप लोग कर सकते हो। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि आप लोगों को आसानी से दिखाई दे। तो आप लोगों को सोच रहे होंगे कि रैंडम पैराग्राफ लेते क्यों हैं, तो थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेंगे और साइड से भी इसको थोड़ा सा सेंटर रख लेते हैं, वर्टिकल बार बोलते हैं इसको। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि रैंडम पैराग्राफ लेते क्यों, तो रैंडम पैराग्राफ इसलिए लेते हैं ताकि इस टूल्स के बारे में आपको समझा सकें, बोल्ड ये सब का, क्योंकि पैराग्राफ लिखेंगे तो टाइम लगेगा, इसलिए इसमें ये कहीं से नहीं आए, एम एस वर्ड के बारे में ही दिया गया है ये। तो रैंडम पैराग्राफ का ये लेने का ट्रिक है, इस तरीके से आप ले सकते हो। तो जैसे मैंने इसको सिलेक्ट किया और कट कर दिया तो क्या हो गया मेरा कट। अंडू बटन है, कुछ भी आपको गलती हो जाता है तो गलती माफ़ है कंप्यूटर में, अंडू और रिडू बटन दिया जाता है यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपका। इस पर क्लिक करोगे तो एक स्टेप पीछे एक स्टेप आगे, अंडू और रिडू बटन, कुछ भी गलती हो मिस्टेक हो जाती है दोनों बटन का आप लोग यूज़ कर सकते हो। अंडू मतलब एक स्टेप पीछे, रिडू मतलब एक स्टेप आगे।
तो इतना को सिलेक्ट कर लिए, बोल्ड कर दिए। बोल्ड इटैलिक आप लोग यहाँ तक जानते होंगे, फिर भी आप लोग ट्राई कर लेना। फ़ॉन्ट साइज अगर अलग करना है तो देख सकते हो यहाँ पे एरियल ब्लैक कर दिया मैं। और दूसरे पैराग्राफ को सिलेक्ट करता हूँ। दूसरे पैराग्राफ का हम लोग फ़ॉन्ट थोड़ा सा जो फ़ॉन्ट साइज, फ़ॉन्ट जो स्टाइल है हमारा अलग रखेंगे। आप लोग अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो, जो फ़ॉन्ट आपको रखना है, जो बेस्ट लगता है उसको रख लेना। बाय डिफ़ॉल्ट आपका वो सिलेक्ट रहता है, बाय डिफ़ॉल्ट जो फ़ॉन्ट वो भी ठीक रहता है, लेकिन हम लोग समझने के लिए देख रहे हैं तीनों का। मैं तीनों पैराग्राफ का फ़ॉन्ट जो है अलग अलग कर लेता हूँ। इस, इस फ़ॉन्ट का पैराग्राफ जो है अलग कर लेता हूँ मैं, तो ये वाला। तो इस तरीके से तीनों जो पैराग्राफ है, मैं तीनों पैराग्राफ का फ़ॉन्ट जो है अलग अलग कर लिया हूँ। तो इस तरीके से आपको भी ट्राई करते जाना है, जो फ़ॉन्ट रखना है आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हो। अब उसके बाद हम लोग समझते हैं सभी ऑप्शन को देखने वाले हैं। होम टैब में जितने भी टूल्स होते हैं वो सब ऑप्शन को कवर करने वाले हैं। तो होम टैब के बारे में समझ लिए। अब उसके बाद हम लोग समझते हैं, अगर आपका दूसरा वर्जन है विंडो का तो थोड़ा सा कुछ ऑप्शन, जैसे एम एस वर्ड का दूसरा वर्जन है, मतलब 2010 21 का है या 19 का है या 16 का है, मेरा तो 10 का है, उसका अगर कमेंट करना, अगर उसका वीडियो चाहिए उसमें समझाएं आपको तो कमेंट करें आप, ताकि हम लोग दो, अगर आप कौन सा एम एस वर्ड का वर्जन का यूज़ करें उसको बताएं। अगर उसी वर्जन में समझाना है आपको तो उसी वर्जन में आप लोगों को बताया जाएगा। तो आप लोग जब भी एम एस वर्ड का वर्जन सीखोगे तो 2010 से 2010 से ऊपर वाला वर्जन को ही सीखना है, 2007 वाला नहीं सीखना है। 2010 हो सके, 2016, 2019, तो कैसे जानोगे आप लोग, ओपन करोगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा। तो इस तरीके से रैंडम पैराग्राफ ले लेते हैं। बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन का आपको यूज़ करना है, बहुत ही ईजी है। बोल्ड करना है, टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, टेक्स्ट को सिलेक्ट किए, फिर बोल्ड किए, अंडरलाइन किए, इस तरीके से आप लोगों को कर लेना है। अब जैसे कि मुझे ये चेंज लिखा है, इसको हम लोग समझते हैं, कई लोग नहीं समझे रहते इसको। इसको मैं सेलेक्ट किया, चेंज मेरा ये गलती से मिस्टेक हो गया, उसी दूसरा चेंज लिख लिया। लेकिन ये जो चेंज है इसको मुझे कट नहीं करना, हटाना नहीं, दिखाना है कि ये गलत लिखा गया है, तो ये वाले पे क्लिक करेंगे, स्ट्राइक थ्रू पे क्लिक करेंगे। स्ट्राइक थ्रू पे क्लिक किए, इसका नाम पता चले, फिर इस पर क्लिक किए तो मुझे देख सकते हो यहाँ पे मेरा चेंज लिखा है, ये जो कि सही है, ये जो कि गलत है। जैसे कॉपी में लिखते हैं ना कुछ गलत हो जाता है तो ऐसे करके कट कर देते हैं, वही वाला ऑप्शन है ये वाला स्ट्राइक थ्रू आपका। तो समझ गए होंगे आप लोग स्ट्राइक, स्ट्राइक थ्रू क्या होता है, बोल्ड। और ये अब तो लोग जानते होंगे super script and sub script, super script है और ये उसका नीचे वाला सब स्क्रिप्ट। चलिए इसका यूज़ करके बताते हैं, इंटर कर लेते हैं। और जैसे सुपर स्क्रिप्ट का यूज़ करना है या सब स्क्रिप्ट का, तो सबसे पहले हम लोग सब स्क्रिप्ट का यूज़ करते हैं। सब स्क्रिप्ट का जैसे एच टू ओ लिखना है फार्मूला हम लोग, तो एच लिखे, फिर सब स्क्रिप्ट पे क्लिक किए, फिर टू लिखे, फिर इसके बाद ऑफ कर दिए, फिर ओ लिखे, ओ को कैपिटल में लिख लेते हैं। तो इस तरीके से हमारा ये क्या है सुपर स्क्रिप्ट, मतलब कि सब स्क्रिप्ट का यूज़। सब स्क्रिप्ट का मत-, मतलब कि नीचे में लिखना, जैसे टू है उसको नीचे में लिखे हम लोग, यही है हमारा सब स्क्रिप्ट का यूज़।
तो वो सब स्क्रिप्ट समझ गए होंगे आप लोग। सुपर स्क्रिप्ट, अब सुपर स्क्रिप्ट का यूज सीखते हैं। सुपर स्क्रिप्ट का मतलब ऊपर में लिखना है, जैसे मुझे लिखना है टेन का स्क्वायर, टेन का स्क्वायर कितना होता है तो वो लिखना है। तो सबसे पहले इसको सेलेक्ट नहीं करना है आपको, टेन लिखा मैं, उसके बाद क्या करना है, टेन लिखने के बाद सिंपली बाहर क्लिक कर दे, फिर सुपर स्क्रिप्ट पे क्लिक किया तो देख सकते हो मेरा कर्सर ऊपर में चला गया, फिर टू लिख लिया, फिर इसको ऑफ कर देना है। तो आप लोग समझ गए होंगे ये मेरा क्या था, सुपर स्क्रिप्ट था। तो इसका नाम लिख देते हैं सुपर स्क्रिप्ट। सुपर स्क्रिप्ट मतलब कि क्या, ऊपर में लिखना, कुछ फार्मूलाज वगैरह होता है मैथ्स के, तो ऊपर में लिखने की जरूरत। ये हमारा क्या है, सब स्क्रिप्ट। सब स्क्रिप्ट मतलब कुछ ऐसा साइंस का फार्मूला होता है जिसको नीचे में लिखना रहता है, तो वो सब स्क्रिप्ट का यूज़ करके बनेगा। तो आप लोग समझ गए होंगे सुपर स्क्रिप्ट एंड सब स्क्रिप्ट का यूज़ क्या है। अब हम लोग समझते हैं, आगे बढ़ते हैं। Bold, italic, underline, superscript, subscript, strike through, ये आप लोग समझ गए होंगे। तो अब हम लोग समझते हैं हाईलाइट कलर करना, ये फ़ॉन्ट साइज़ को बढ़ाना घटाना। यहाँ से फ़ॉन्ट साइज़ आप लोग बढ़ा घटा सकते हो, मिनिमम हम लोग एट कर सकते हैं और मैक्सिमम मिनिमम और छोटा कर सकते हो उसके अंदर। ऐसा नहीं है कि सेवेंटी टू तक दिया है तो उतना ही कर सकते हो आप। एट इसका मिनिमम है फ़ॉन्ट, और यहाँ सेवेंटी टू है, एट और सेवेंटी टू तक दिया रहता है। तो मिनिमम फ़ॉन्ट साइज़ आपका एट और सेवेंटी टू। ऐसा नहीं कि आप उसको चेंज नहीं कर सकते हो, आपको जिस जितना फ़ॉन्ट साइज़ रखना है आपको सेलेक्ट करना है, फिर उस बॉक्स के अंदर टाइप करना है जितना आपको फ़ॉन्ट साइज़ रखना है। यहाँ तो एट और सेवेंटी टू तक है, आप यहाँ से मुझे हंड्रेड लेना है तो इसको कट कर दिया मैं, यहाँ से हंड्रेड लिखा और इंटर बटन। जैसे इतना करे देख सकते हो मेरा फ़ॉन्ट साइज़ हंड्रेड हो गया, उसमें सेवेंटी टू तक दिखाई देता है, लेकिन आप जितना बड़ा करना चाहें आप लोग कर सकते हो, जितना बड़ा नहीं कर सकते क्योंकि मिनिमम है उसका, मिनिमम मैक्सिमम कितना है आगे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग समझेंगे, आप लोगों को बताएंगे कि मिनिमम कितना रख सकते हैं और मैक्सिमम कितना है। लेकिन हंड्रेड से आप ज़्यादा जितना चाहो उतना नहीं रख सकते हो, उसमें एक फिक्स है उसका फ़ॉन्ट साइज, जिसको बताएंगे। तो सबको समझते हैं टेक्स्ट, ये हाईलाइट कलर को समझते हैं, जिसको हाईलाइट करना मतलब कि हाईलाइट कलर का मतलब कि उसके जो टेक्स्ट आपको जिसको हाईलाइट करना है सेलेक्ट करना है, फिर उसको हाईलाइट पे क्लिक कर देना है। वैसे भी नहीं करते हो तो ये पेंसिल आ जाता है, जो कलर से हाईलाइट करना है, जैसे मैं इसको पढ़ रहा हूँ इस डॉक्यूमेंट को, अब जहाँ जहाँ पे मुझे इंपॉर्टेंट पॉइंट मिलता है you can easily, और जिसको सिलेक्ट किए वो क्या हो गया, हाईलाइट हो गया। अब मुझे येलो कलर से करना है, जैसे मैं डॉक्यूमेंट को पढ़ रहा हूँ, कहीं पे मुझे लगता है कि इंपॉर्टेंट पॉइंट मिल रहा है, इसको सिलेक्ट किया हाईलाइट, एलिमेंट्स को सिलेक्ट किया हाईलाइट। तो जहाँ पे क्लिक करना है वहाँ से हाईलाइट कलर ले लेना है, जिसको हाईलाइट करते जाना है, माउस को लेफ्ट बटन ड्रैग करके आप लोगों को करते जाना है। तो इस तरीके से हमारा हाईलाइट कलर का यूज़ होता है टेक्स्ट को हाईलाइट करने के लिए। और एक होता है हमारा, अब अगर हाईलाइट कलर हटाना है तो सिंपली यहाँ पे क्या करना है, नो कलर पे क्लिक करना है इस तरीके से और सिलेक्ट करना है, और जहाँ तक चाहिए आपको नो कलर, तो जो हाईलाइट कलर किए रहोगे वो हट जाएगा आपका। तो आप लोग समझ गए होंगे हाईलाइट कलर का मतलब किसी भी टेक्स्ट को हाईलाइट करने के लिए हाईलाइट कलर का यूज़ किया जाता है। अब उसके बाद आता है आपका फ़ॉन्ट कलर। फ़ॉन्ट कलर का मतलब कि मतलब टेक्स्ट का कलर, जो फ़ॉन्ट है आपका जो ब्लैक कलर का दिखाई दे रहा है उसको कैसा कलर रखना चाहते हो, तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ से आना है और सिलेक्ट कर लेना है। जो फ़ॉन्ट कलर आप लोग आप रखना चाहते हो यहाँ से क्लिक किए और जो फ़ॉन्ट कलर रखना है यहाँ से सेट कर लिए। तो बड़ी आसानी से आप फ़ॉन्ट कलर रख सकते हो, देख सकते हो। बोल्ड इटैलिक तो आप लोग समझ गए हो, जैसे इस फर्स्ट वाले लाइन को बोल्ड कर लिया मैं, इटैलिक अंडरलाइन, और यहाँ से हाईलाइट कलर कर लेता हूँ। और यहाँ से मैं क्या कर लेता हूँ, फ़ोन का कलर भी कुछ कर लेता हूँ मैं, जैसे कि ये ब्लू कलर या ब्लू रेड कलर नहीं जम रहा है, ये ब्लू कलर कर लिया, थोड़ा सा ब्लैक टाइप का। तो देख सकते हो मैंने इसको bold, italic, underline, highlight colour सब कलर कर दिया है। तो आप लोग देख सकते हो इतना तीनों चारों पाँचों फॉर्मेटिंग हमने एक साथ कर दिया है। तो आप एक साथ करने के बाद इसको क्या करना है, और इसको अगर हटाना है आपको तो हटाने के लिए क्या कर सकते हो, इसको और थोड़ा सा समझ लेते हैं हम लोग, चेंज केस को समझ लेते हैं। जैसे इसको सेलेक्ट किया मैं, अब इसको मुझे क्या करना है, टेक्स्ट इफेक्ट को भी समझ लेते हैं। अलग अलग इफेक्ट दिया गया है, देख सकते हो आप लोग, जो इफेक्ट यहाँ से लेना है आप सिंपली क्लिक कर सकते हो। क्या हमारा ये टेक्स्ट इफेक्ट है, जो इफेक्ट आपको चाहिए सिंपली टेक्स्ट को पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा, जो इफेक्ट आपको चाहिए फिर क्लिक करोगे और जो इफेक्ट लेना है यहाँ से क्लिक करते जाओगे तो ऑटोमेटिक पीछे का आप देख सकते हो इफेक्ट चेंज हो रहा है। जैसे मुझे आउटलाइन इफेक्ट चाहिए तो मतलब टेक्स्ट के बीच में क्या आ जाएगा, आउटलाइन आ जाएगा। रेड कलर के तो रेड कलर का आउटलाइन, जो कलर का लेना है उसका क्या हो जाएगा आपका आउटलाइन दिखाई दे देगा, जिस कलर से आपको लेना है आउटलाइन इफेक्ट। और जैसे मुझे शेडो इफेक्ट चाहिए तो देख सकते हो टेक्स्ट के पीछे थोड़ा थोड़ा सा शेडो आ रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे, शेडो इफेक्ट है ये हमारा। अब उसके बाद आ जाते हैं रिफ्लेक्शन इफेक्ट, देख सकते हो शेडो इफेक्ट आ गया आपका, जो शेडो इफेक्ट लेना है आप रख लेना है। रिफ्लेक्शन इफेक्ट का मतलब कि मिरर इफेक्ट बोल सकते हो, रिफ्लेक्शन का मतलब मिरर इफेक्ट दिखाई देगा। देख सकते हो जैसे लुक लिखा है तो उसके नीचे में कुछ मिरर इफेक्ट उसका नीचे में भी दिखाई दे रहा है, तो ये क्या है हमारा मिरर इफेक्ट, मिरर इफेक्ट या रिफ्लेक्शन इफेक्ट। तो आपको इसको ट्राई करते जाना है, बहुत ही ईजी है। और ये आपका ग्लो इफेक्ट, टेक्स्ट को देख सकते हो कितना अच्छा हमारा टेक्स्ट लग रहा है ग्लोइंग इफेक्ट अप्लाई करने से। तो जो कलर का ग्लो ग्लोइंग इफेक्ट लेना है आपको सिंपली क्लिक कर देना है। देख सकते हो मोर ग्लो कलर दिया है, उस पर नीचे भी आप लोग जा सकते हो, ग्लोइंग ऑप्शन पे भी जा सकते हो। तो ढेर सारा इसको प्रैक्टिस करते जाना है आपको, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा है आप के लिए। सिंपल से हम लोग आपको अलग अलग पैराग्राफ ले लेना है और सब पैराग्राफ को अलग अलग ग्लोइंग इफेक्ट अप्लाई कर देना है। शेडो इफेक्ट लगा देना है और ग्लोइंग इफेक्ट लगा देना है, मिरर इफेक्ट लगा देना है, अलग अलग एक एक पैराग्राफ को आप, तो ज़्यादा आप लोगों को समझ में आएगा। बस आपको प्रैक्टिस करते जाना है, थोड़ा सा आइडिया दे दे रहे हैं, फिर जो आपको करना है प्रैक्टिस करते जाओगे तो आपको ईजी है। तो टेक्स्ट कलर समझ गए, हाईलाइट कलर समझ गए, टेक्स्ट इफेक्ट भी समझ गए। तो और यहाँ से अब हम लोग समझते हैं चेंज केस। चेंज केस का मतलब क्या होता है, जैसे कि मुझे कुछ पैराग्राफ को क्या करना है स्मॉल लेटर में कन्वर्ट करना है, या मुझे कुछ पैराग्राफ को क्या करना है कैपिटल लेटर में कन्वर्ट करना है, तो आपका आएगा चेंज केस। तो जिसका जिस पैराग्राफ को आपको चेंज केस करना है उस पैराग्राफ को सिलेक्ट कर लेना है। तो सबसे पहले आप लोगों के लिए एक रैंडम पैराग्राफ ले लेते हैं ताकि प्रैक्टिस करके बता सकें। तो आप लोग समझ गए होंगे कि रैंडम पैराग्राफ का यूज़ कैसे करते हैं। अभी रैंडम पैराग्राफ हम लोग नहीं लेते, तो इतना सारा प्रैक्टिस करने के लिए वर्ड हम लोग फॉर्मेटिंग करने के लिए कहाँ से लाते हैं। तो रैंडम पैराग्राफ तो बढ़िया ऑप्शन है, एक एम एस वर्ड में फीचर दिया गया है, फंक्शन इज इक्वल टू लिखो, रैंड लिखो, फिर इंटर प्रेस करो तो आपका रैंडम पैराग्राफ आ जाता है। तो इसको सेलेक्ट किए, आप इसको सेलेक्ट करने के बाद मुझे करना क्या है, इसको सेलेक्ट कर लिया मैं। इसको सेलेक्ट करने के बाद मुझे फर्स्ट लेटर को क्या करना है, सेंटेंस केस। सेंटेंस केस का मतलब क्या होता है, जैसे पहला देख सकते हो मेरा ओ जो है ऑन का कैपिटल है, उसके बाद जैसे आ जाते हैं यहाँ पे डॉट है, तो इसके बाद फुल स्टॉप आ गया, एक सेंटेंस पूरा हुआ वाई कैपिटल है, फिर उसके बाद एक सेंटेंस पूरा हुआ तो डब्ल्यू कैपिटल में है। तो इस तरीके से सेंटेंस केस में होता है, जहाँ पे फुल स्टॉप आता है वहाँ में एक सेंटेंस, वहाँ से कैपिटल लेटर। लोअर केस करेंगे तो पूरा लोअर, देख सकते हो ऑन जो कैपिटल था मेरा ओ कैपिटल था, क्या हो गया स्मॉल लेटर हो गया।
अब अपर केस पे क्लिक करूँगा तो अपर केस मतलब कि पूरा कैपिटल वर्ड हो जाएगा, जितना भी हमारा था जहाँ तक मैंने सेलेक्ट किया था वो हमारा क्या हो गया, अपर केस। अपर केस मतलब कैपिटल लेटर में, तो आप लोग समझ गए होंगे अपर केस लोअर केस। अब उसके बाद एक आता है अपर केस लोअर केस हो गया, each capital H word. Each capital H word मतलब कि जो आप इसको सिलेक्ट किया था उतना को, तो देख सकते हो पहला लेटर क्या हो गया, पूरा कैपिटल हो गया। ईच कैपिटल वर्ड मतलब कि ईच जो हर वर्ड क्या हो गया, हर वर्ड का पहला लेटर कैपिटल में हो गया, ईच कैपिटल कैपिटल वर्ड, तो ईजी है आपका। और टगल केस में क्या हो जाएगा, पहला लेटर ही आपका स्मॉल लेटर रहेगा, बाकी आपका कैपिटल रहेगा। देख सकते हो टगल केस, टगल केस पे क्लिक किए तो क्या हुआ, पहला लेटर आपका क्या हो जाएगा, टगल केस में पहला लेटर आपका जो है इसमें थोड़ा सा पहला लेटर आपका स्मॉल हो जाएगा, बाकी आपका सब कैपिटल रहेगा। तो यही आपका है टगल केस, देख सकते हो यहाँ पे। तो जिस पे अप्लाई किए तो टगल केस आप लोग समझ गए होंगे। तो इस, इसको भी आपको प्रैक्टिस करना है अच्छा से। और चेंज केस का आपका क्या क्या है, अपर केस है, लोअर केस है, सेंटेंस केस है, ईच कैपिटलाइज वर्ड है और टगल केस है। तो इसको अच्छा से आपको प्रैक्टिस करते जाना है, ईजी है। जैसे आप प्रैक्टिस करोगे आप लोगों को पता चल जाएगा इसका क्या यूज़ है। तो इसका यूज़ हम लोग बस अभी सबका थ्योरी पार्ट कवर कर रहे हैं, समझ रहे हैं सबको क्या क्या ऑप्शन का है। फिर इसके बाद हम लोग इसका एडवांस पार्ट भी देखेंगे, कुछ इसमें कुछ लिखेंगे, इसका सब ऑप्शन का यूज़ करके भी आप लोगों को बताने वाले हैं। बस इसका आप लोग बस प्रैक्टिस करते जाना है, जैसे जैसे आपको समझ आता है। अब बोल्ड इटैलिक तो हम लोग समझ गए हैं, तो अब हम लोग समझते हैं एक इसकी कोई फॉर्मेटिंग कर देते हैं। मैं जैसे फर्स्ट फर्स्ट जो हमारा जो हमारा टेक्स्ट था इसको मैं फर्स्ट पैराग्राफ को सिलेक्ट कर लिया, बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन कलर, यहाँ से आप इतना को ये कर लिए। अब इसको हम लोग समझने वाले हैं ये वाला क्लियर फॉर्मेटिंग। क्लियर फॉर्मेटिंग का मतलब क्या होता है, जैसे मैं इसको क्या कर दिया था, बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन सब कर दिया था। जैसे क्लियर फॉर्मेटिंग पे क्लिक किया, देख सकते हो मेरा सारा फॉर्मेटिंग क्या हो गया, क्लियर हो गया। नो कलर को हटाने के लिए नो कलर, क्योंकि मुझे इस टेक्स्ट को क्या करना था, फर्स्ट पैराग्राफ को सिंपल करना था। तो सबसे पहले एक बार और बता देते हैं आपको, ये पीछे चला गया मैं, इसको हटाना है मुझे, नॉर्मल करना है इसको। तो सबसे पहले इसको सिलेक्ट किया, फिर इसके बाद क्लियर फॉर्मेटिंग, ये याद रखना है क्लियर फॉर्मेटिंग से आप एक ही चीज़ क्लियर नहीं होगा, नो कलर। और जो आपका जो क्लियर है बैकग्राउंड कलर नहीं है क्लियर होगा, हाईलाइट कलर, तो उसको सिलेक्ट कर लेना है और हाईलाइट कलर पे नो कलर कर देना है। तो आपका हाईलाइट हाईलाइट कलर जो है क्या हो जाएगा, वो भी क्लियर हो जाएगा। तो हाईलाइट कलर को हटाना कैसे है, हाईलाइट कलर को सबसे पहले एक बार और बता देते हैं, इतना को मुझे हटाना है, नॉर्मल करना है। तो सबसे पहले क्या करना है, इसको पूरा को सिलेक्ट करना है और क्या करना है, अब मुझे इसका कॉपी करना है। कॉपी करके क्या करना है, लास्ट पे ले जाना है मुझे। तो कॉपी का यूज़ आप लोग जानते हो, इस फर्स्ट पैराग्राफ को सिलेक्ट किया मैं, फिर कॉपी पे क्लिक किया, फिर यहाँ पेस्ट पे क्लिक किया, तो देख सकते हो फर्स्ट जो पैराग्राफ था जो मेरे लास्ट में आ गया। तो यही है कॉपी पेस्ट का यूज़ जो आपको पहले से ही जानते हो, ईजी है, जो नहीं जानते हो उसके लिए था ये। ये बेसिक पार्ट है। अगर आप लोग एम एस वर्ड के होम टेप्स के बारे में जानते हो तो इस वीडियो को स्किप कर सकते हो आप लोग। जो नहीं जानते एम एस वर्ड को बेसिक से सीख रहे हैं, स्टार्टिंग से सीख रहे हैं, उसके लिए है ये। और कट ऑप्शन का यूज़, जैसे दूसरे पैराग्राफ को हमने सिलेक्ट किया और यहाँ से पेस्ट कर दिए तो कट ऑप्शन का यूज़, तो आप लोग समझ गए होंगे कट का यूज़ मतलब कि वहाँ से कट करके दूसरे में लाना, तो वही है कट ऑप्शन। कॉपी का मतलब क्या करना, कॉपी करना उस टेक्स्ट को दिए गए। रैंडम पैराग्राफ ले लिए कुछ और प्रैक्टिस करने के लिए।
तो फर्स्ट पैराग्राफ को फिर से सिलेक्ट कर लिया। हाँ, अब मुझे करना है उसको सेम फॉर्मेटिंग ये वाले को करना है, तो मैं क्या फॉर्मेट पेंटर का यूज़ सीखते हैं। फॉर्मेट पेंटर का यूज़, जैसे मुझे इसको सेम फॉर्मेटिंग करना है येलो कलर के जैसा ये वाला फॉर्मेटिंग मुझे नीचे वाले पैराग्राफ में, फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक किए, फिर इसके बाद देख सकते हो पेंटर का आइकन आ गया, फिर इस पर क्लिक किए जहाँ तक आपको फॉर्मेट करना है, तो देख सकते हो ऑटोमेटिक ये हाईलाइट हो गया। मुझे बार बार इसको बोल्ड अंडरलाइन टैली करना नहीं पड़ा। जिसको आपको करना है इसको फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक किया, फिर यहाँ से ड्रैग कर देना है जहाँ तक आपको फॉर्मेटिंग चाहिए। तो देख सकते हो सेम फॉर्मेटिंग है, एक ही में अप्लाई हो गया। फॉर्मेट पेंटर बहुत काम का यूज़ है फॉर्मेट पेंटर, जिसको अप्लाई करना है फॉर्मेट पेंटर। अब मुझे इस फॉर्मेट को हटाना है, इस जो फॉर्मेटिंग मैं किया हूँ इसको नॉर्मल करना है, मुझे एक ही बार में करना है, तो कैसे करेंगे उसके लिए, तो फॉर्मेट पेंटर के यूज़, जैसे मुझे इसको नॉर्मल करना है तो सिंपल टेक्स्ट को मैं सेलेक्ट किया। सिंपल टेक्स्ट को क्या करना है, इसको जो टेक्स्ट है इसको मुझे नॉर्मल करना है, तो जो नॉर्मल करने के लिए सिंपल टेक्स्ट को सेलेक्ट किया मैं और फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक किया, इसको सेलेक्ट कर दिया, क्योंकि मुझे फॉर्मेट सिंपल करना था, तो सिंपल टेक्स्ट को क्लिक करके उस पर क्लिक कर दिया। तो देख सकते हो मेरा सिंपल फॉर्मेटिंग जो फॉर्मेटिंग था हट गया। नॉर्मली उसको हटाने जाता तो बहुत टाइम लगता, लेकिन इसको कुछ सेकंड में ही कुछ क्लियर फॉर्मेटिंग का यूज़ करके, फॉर्मेट पेंटर का यूज़ करके आसानी से हम लोग हाई हाईलाइट को हटा दिए। तो आप लोग यहाँ तक समझ गए होंगे, नहीं समझ आ रहा है तो कमेंट करें, अगर समझ भी आ रहा है तो कमेंट करें, ज़रूर कमेंट करें, कुछ सीखने को मिल रहा है तो। ये एडवांस टूल हम लोग क्लिपबोर्ड के बारे में एडवांस है, हमारा एडवांस एडवांस पार्ट है, एडवांस पार्ट में भी हम लोग समझेंगे। फॉन्ट ऑप्शन और क्लिपबोर्ड ऑप्शन को हमने कवर कर लिया है Part-1 में, और Part-2 में भी हम लोग पैराग्राफ, पैराग्राफ और स्टाइल और एडिटिंग ग्रुप्स के बारे में जानेंगे। तो हमारा दो पार्ट है रिबन का, क्योंकि जो हमारा रिबन होता है, होम टैब होता है, दो अलग अलग भागों, अलग अलग ग्रुप में डिवाइडेड होता है। तो हमने क्लिपबोर्ड ग्रुप और फ़ॉन्ट ग्रुप को कवर कर लिया है। आने वाले नेक्स्ट पार्ट में हम लोग समझेंगे पैराग्राफ ग्रुप, स्टाइल ग्रुप और एडिटिंग ग्रुप्स के बारे में। तो हमने आपको प्रैक्टिस में क्या करना है, प्रैक्टिस आप लोगों के लिए आपको प्रैक्टिस करना है, रैंड पैराग्राफ लेना है, is equal to rand paragraph is equal to लेना है, फिर रैंड स्पेस नहीं देना है ना, यहाँ पे रैंड लेना है, और कम से कम आपको 10 सेंटेंस 10 बार ट्राई करना है, 10 टाइम ट्राई करना है। कई लोग भूल जाते हैं, कोर्स तो कर लिए रहते हैं लेकिन रैंडम पैराग्राफ क्या है ये नहीं जानते और करने के बाद भी भूल जाते हैं। तो आपको 10 टाइम प्रैक्टिस करना है, इज इक्वल टू रैंड लिखना है, फिर इंटर करना है, is equal to R A N D open bracket close bracket enter, is equal to R N D rand. उसी तरीके से 10 बार आपको 10 बार प्रैक्टिस करना है। इससे क्या होगा, आपको पूरा याद हो जाएगा रैंडम पैराग्राफ कैसे लेते हैं, अगर आप फर्स्ट एमएस वर्ड को सीख रहे हो तो। और आप लोग बताना आप लोग एमएस वर्ड का कौन सा वर्जन यूज़ कर रहे हो, 2010 का, 16 का, 18 का, 21 का, कौन सा यूज़ कर रहे हो, आपको कमेंट करना है। तो बोल्ड हमने देखा, इटैलिक करना देखा, अंडरलाइन करना, टेक्स्ट का कलर करना देखा, हाईलाइट कलर देखा, टेक्स्ट इफेक्ट देखा, और फ़ॉन्ट साइज को बढ़ाना देखा, इंक्रीज़ करना एंड डिक्रीज़ करना भी हम लोग देखे। Font size increase and decrease मतलब कि फ़ॉन्ट साइज को छोटा करना, फ़ॉन्ट साइज को क्या करना, बड़ा करना।
और हमने चेंज केस देखा, मतलब कि चेंज केस मतलब कि अपर केस में टेक्स्ट को अपर केस में करना, टेक्स्ट को लोअर केस में करना और टेक्स्ट को ईच कैपिटल कैपिटलाइज वर्ड, तो ये सबको हमने कवर किया है। होम टैब को, होम टैब का फॉर्मेटिंग, होम टैब का यूज़ क्यों करते हैं, फॉर्मेट करने के लिए, टेक्स्ट को बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन करने के लिए। तो होम टैब को हमने समझा होम टैब के बारे में, और इसको स्क्रीनशॉट लेके बता देते हैं आपको स्क्रीनशॉट भी कैसे लेना है। आगे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिटेल में समझने वाले हैं सभी के बारे में। तो हमने होम क्लिपबोर्ड ऑप्शन के बारे में समझा, क्लिपबोर्ड और फ़ोन ग्रुप के बारे में, तो दोनों ग्रुप को हमने कवर किए हैं। तो इसका नोट्स जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका पीडीएफ नोट्स दिया गया है, जो जो हमने सीखा है उसका पीडीएफ नोट्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video, thank you.